हम Scratch में एक एनिमेशन बनाएँगे जिसको हम micro:bit में लगे ऑनबोर्ड सेंसर्स और external sensor से कंट्रोल करेंगे। micro:bit के बटन ए और बटन बी दबाने से स्प्राइट लेफ्ट और राइट मूव करेगी। ऑनबोर्ड टच सेंसर्स को छूने से साउंड ट्रिगर होगी। ऑनबोर्ड लाइट सेंसर से एनिमेशन का backdrop बदलेगा। External raindrop sensor के गीला होने पर एनिमेशन में बारिश होगी और स्प्राइट की कॉस्ट्यूम बदलेगी। External MQ2 smoke sensor जब अगरबत्ती का धुआँ डिटेक्ट करेगा तो एनिमेशन में भी धुआँ आएगा और स्प्राइट की कॉस्ट्यूम भी बदलेगी। ये प्रोजेक्ट interactive आर्ट का एक एग्जाम्पल भी है। आप Scratch में आर्ट बनाकर उससे सेंसर्स के द्वारा इंटरैक्ट कर सकते हो। इस प्रोजेक्ट को स्टेप बाय स्टेप बनाते हैं। इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए हम Scratch का एक स्पेशल वर्जन यूज़ करेंगे, जो कि आप stretch three dot GitHub dot I O से एक्सेस कर सकते हो। ये वर्जन हम इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि इसमें जब हम एक्सटेंशंस ऐड करते हैं तो हमारे को एक ये micro:bit मोर Extension मिलता है। इस micro:bit मोर Extension का फ़ायदा क्या है कि इसमें हमारे को बहुत सारी कमांड्स मिलती हैं micro:bit ऑपरेट करने की, जो हमारे को रेगुलर Scratch के वर्जन पे अभी नहीं मिलती हैं। इसके अलावा आपको कुछ चीज़ें और फॉलो करनी पड़ेंगी ये प्रोजेक्ट बनाने के लिए। तो micro:bit मोर के एक्सटेंशन की वेबसाइट पर अगर आप जाओगे तो यहाँ से आपको पहले ये micro:bit जो प्रोग्राम है इसको क्लिक कर, करके एक हेक्स फाइल डाउनलोड करनी पड़ेगी और जब ये हेक्स फाइल डाउनलोड हो जाएगी तो आपको इसको अपने micro:bit में ट्रांसफ़र करना है। आप इसको सिलेक्ट करके यहाँ पर ये हेक्स फाइल जो है इसको ड्रॉप कर दोगे। जब ये हेक्स फाइल ड्रॉप होगी आपको ये मैसेज मिलेगा micro:bit पर कि tilt the micro:bit to fill all the LEDs, और आपको उसके बाद अपना micro:bit टिल्ट करना है हर तरफ, ताकि जितनी ये जो 25 LEDs हैं ये सारी लाइट अप हो जानी चाहिए। और जब ये लाइट अप हो जाएंगी तो आपको एक स्माइली फेस मिलेगा और उसके बाद आपका जो micro:bit का नाम है वो आपको दिखाई देगा। नेक्स्ट चीज़ आपको क्या करनी है, आपको Scratch Link for Windows इसको डाउनलोड करना है और इसको इंस्टॉल करना है like any regular software. Scratch Link जो है वो आप आपके क्रोम ब्राउज़र या एज ब्राउज़र को ब्लूटूथ से आपके micro:bit से कम्युनिकेट करने देगा। मैं ऑलरेडी Scratch Link अपने लैपटॉप पे इंस्टॉल कर चुका हूँ, तो मैं इसको अब लगा रहा हूँ और यहाँ पर अब मेरे पास जो Scratch Link सॉफ्टवेयर है ये बैकग्राउंड में काम कर रही है।
अब अगर आ, मैं अपने micro:bit को कनेक्ट करता हूँ तो micro:bit को कनेक्ट करने के लिए जो micro:bit का एक्सटेंशन आप चूज़ करोगे तो यहाँ पर ये ऑरेंज एक्सक्लेमेशन मार्क आ रहा है जो आपको बता रहा है कि micro:bit अभी कनेक्टेड नहीं है। तो आप इसे क्लिक करोगे तो फिर आपको ये विंडोज़ खुल जाएंगी और यहाँ से आपको अपना micro:bit जो जिसमें आप ऑलरेडी हेक्स फाइल डाल चुके हो, सारी एलईडीज़ ऑन कर चुके हो और Scratch लिंक बैकग्राउंड में काम कर रहा है, ये तीनों कंडीशंस अगर हैं तो यहाँ पर आप अब अपने micro:bit को अपने ब्राउज़र के साथ पेयर कर सकते हो। तो अब ये हमारे को ग्रीन चेक बॉक्स मिल रहा है, इसका मतलब है कि हमारा micro:bit जो है हमारे ब्राउज़र से वाया ब्लूटूथ अब कनेक्टेड है। नेक्स्ट हम एक सिंपल सी कमांड लिखते हैं जहाँ पर कि हम अपने micro:bit के ए और बी बटन से अपने स्प्राइट को मूव करेंगे। ये कमांड लिखने के लिए मैं यहाँ से ये पहली कमांड ला रहा हूँ कि to check if button A is pressed, और फिर मैं इवेंट्स में जाके when green green flag clicked और कंट्रोल्स में जाके मैं एक कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहा हूँ और इस कंडीशनल स्टेटमेंट को मैं एक फॉर एवर लूप में डाल रहा हूँ। तो हम चेक क्या कर रहे हैं कि जब ग्रीन फ्लैग क्लिक होगा तो फॉर एवर हमारा प्रोग्राम चेक करेगा कि क्या बटन ए प्रेस्ड है कि नहीं, और अगर बटन ए प्रेस्ड है तो मैं यहाँ मोशन से जाके यहाँ ला रहा हूँ मूव टेन स्टेप्स। तो अब ग्रीन फ्लैग प्रेस करने के बाद जब मैं बटन ए प्रेस करता हूँ तो जो स्प्राइट है वो मूव कर रही है, पर वो राइट की तरफ मूव कर रही है। हम चाहते हैं कि वो लेफ़्ट की तरफ मूव करे, तो मैं यहाँ मूव इसको माइनस टेन स्टेप्स कर रहा हूँ। तो अब हमारी स्प्राइट जो है जब हम ए बटन दबाएंगे तो ये लेफ़्ट की तरफ मूव करेगी। अब स्प्राइट को राइट की तरफ मूव कराने के लिए हमारे को इस कमांड को मैं, इस कंडीशनल स्टेटमेंट को मैं कॉपी कर रहा हूँ और यहाँ मैं कह रहा हूँ कि when button B is pressed, तो अब मैं ये माइनस का साइन हटा रहा हूँ। तो अब हम कह रहे हैं कि when button B is pressed तो राइट की तरफ हमारी स्प्राइट मूव करेगी। अब अगर मैं बटन बी दबाता हूँ तो मेरी स्प्राइट राइट की तरफ मूव कर रही है और ए बटन दबाने से वो लेफ़्ट की तरफ मूव कर रही है। तो इस तरीके से आप micro:bit से अपने sprites को कंट्रोल कर सकते हो। नेक्स्ट हम इस प्रोग्राम में ऐड करते हैं, जब micro:bit के लाइट सेंसर पे लाइट बदलेगी तो हमारा जो बैकग्राउंड है वो बदलेगा। तो इसके लिए मैं backdrop में जाके यहाँ दो backdrop ऐड कर रहा हूँ। सो let's say एक आ, दिन जब लाइट पड़ रही है micro:bit में तो हम ये वाली backdrop चाहते हैं, और उसके बाद जब लाइट रुक जाएगी तो मैं कोई नाइट रिलेटेड backdrop ला रहा हूँ, तो ये नाइट सिटी की backdrop ला रहा हूँ। और इसके लिए मैं backdrop में जाके अब इसकी कोडिंग कर रहा हूँ। और इसकी कोडिंग करने के लिए हमारे को ये देखना है कि micro:bit पे लाइट कितनी पड़ रही है। इसके लिए micro:bit में जब आप एक micro:bit मोर Extension में जा रहे हो तो लाइट इंटेंसिटी का आपको ऑलरेडी एक बना बनाया सो टू से वेरिएबल मिलता है जो बताता है कि इस वक्त micro:bit में कितनी लाइट पड़ रही है। हमारे को इस वक्त micro:bit में अराउंड हमारे को ट्वेंटी के करीब लाइट पड़ रही है और अगर मैं अपने micro:bit को कवर करता हूँ तो ये ज़ीरो हो जाती है। तो विदाउट कवरिंग ये अराउंड ट्वेंटी हमारी लाइट इस पर पड़ रही है और कवर करने पे ज़ीरो। तो इसके लिए अब हम यहाँ प्रोग्राम लिख सकते हैं। तो हम फिर से एक कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहे हैं। हम कह रहे हैं कि if light intensity is above और बिलो अ सर्टन लेवल, उसके हिसाब से backdrop चेंज करना। तो हम कह रहे हैं फॉर एवर, और when green flag is clicked for ever, हम ऑपरेटर में जाके uh, एक कंडीशन ला रहे हैं कि एक्चुअली हम यहाँ पे if then else ले आते हैं। तो uh, हम कंडीशन स्टेटमेंट ला रहे हैं if then else, और हम यहाँ कह रहे हैं कि if light intensity is less than let's say ten, तो अब हम चाहते हैं लुक्स में जाके हम कह रहे हैं कि अगर लेस देन टेन है तो हम चाहते हैं कि backdrop जो है वो नाइट सिटी हो जाए, और इफ़ नॉट विच मीन्स अगर light intensity more than ten है तो अब हम चाहते हैं कि ये ब्लू स्काई हो जाए। तो यहाँ पर अभी हमारी backdrop जो है वो लाइट वाली है, और जब मैं इसको कवर करता हूँ तो हमारी जो backdrop है वो चेंज हो जाती है। तो इस तरीके से based on light intensity, intensity of the light falling on the these sensors, these light sensors on the micro:bit, हम backdrop जो है Scratch की backdrop चेंज कर रहे हैं। इसका नेक्स्ट हम एक और इसमें सिंपल प्रोग्राम लिख सकते हैं कि जब हमारे micro:bit का टच सेंसर टच हो तो कोई साउंड जनरेट हो। इसके लिए हम micro:bit मोर में जाके यहाँ से uh, ये ला रहे हैं कि if the logo is touched, और हमारे को uh, क्योंकि जो micro:bit का लोगो है वो टच सेंसर है, तो हम यहाँ पे तीन तरीके के टच देख सकते हैं, चार तरीके के, when logo touched, when pin zero, pin one या पिन टू टच्ड। तो अभी हम लोगो टच करके देख रहे हैं, तो हम अगेन वही एक कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहे हैं और हम कंट्रोल में जाके कह रहे हैं कि इफ़, इसको मैं फॉर एवर ब्लॉक में डाल रहा हूँ, इफ़ लोगो इज़ टच्ड, तो मैं यहाँ पर साउंड्स में जाके मैं कह रहा हूँ कि start the sound meow, because this is the sound for the cat. तो ये जो थोड़ी स्ट्रेंज साउंड आ रही है वो इसलिए आ रही है क्योंकि ये कांस्टेंट टच यहाँ पे डिटर्मिन हो रहा है, इसलिए ये साउंड कंप्लीट नहीं हो पा रही है। तो इसको ठीक करने के हमारे पास दो तरीके हैं, या तो मैं, या तो हम यहाँ पर एक वेट डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि when logo is touched, maybe wait for point three seconds.
तो अब ये ठीक काम कर रही है, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि साउंड में जाके हम ये कह सकते हैं play the sound until done. ये ये भी ठीक चल रहा है। तो अब हमारे ये तीन जो सेंसर्स हैं, हम इस इंटरैक्टिव एनिमेशन को चला पा रहे हैं। पहला है हमारा कि ए बटन दबाने से हमारी स्प्राइट लेफ़्ट जा रही है और बी बटन दबाने से राइट जा रही है। हम इसकी डायरेक्शन भी बदल सकते हैं बेस्ड ऑन कैट किस तरह फेस करेगी, डिपेंड्स ऑन कौन सा बटन प्रेस हो रहा है। पर अभी हम पहले यहाँ पे केवल सेंसर्स को समझ लेते हैं। तो ये काम कर रहा है। सेकंड हमारा जो टच सेंसर है वो काम कर रहा है और वो लाइट भी इसलिए चेंज हो रही है क्योंकि मेरी, मैं मैं जब हाथ ला रहा हूँ तो वो लाइट रोक रहा है। और फिर अगर हम लाइट सेंसर के हिसाब से हम यहाँ पर backdrop भी चेंज कर रहे हैं। नेक्स्ट हम एनिमेशन को external sensor से कंट्रोल करेंगे। हम दो सेंसर्स ऐड करेंगे, पहला raindrop sensor और दूसरा ये MQ2 smoke detection sensor. पहले इन सेंसर्स को समझते हैं। raindrop sensor में कंडक्टिंग स्ट्रिप्स लगी होती हैं। जब इन पर रेनड्रॉप्स या पानी गिरता है तो इनकी कंडक्टिविटी बदल जाती है। micro:bit कंडक्टिविटी में चेंज को मेजर करके पता लगाता है कि बारिश कितनी तेज़ है। MQ2 sensor के अंदर एक छोटा हीटिंग एलिमेंट होता है जो गर्म होने पर हवा में जो धुआं या गैस होती है उससे इंटरैक्ट करता है। इस इंटरैक्शन से सेंसर के रेजिस्टेंस में बदलाव आता है। रेजिस्टेंस में हुए परिवर्तन को micro:bit मेजर करके हवा में धुएँ या गैस के स्तर को निर्धारित करता है। ये raindrop sensor को यूज़ करने के लिए हम इस सेंसर मॉड्यूल का प्रयोग करेंगे। तो सबसे पहले हम इन दोनों को जोड़ते हैं। जो ये सेंसर मॉड्यूल है इसमें हमारे पास पीछे पिन्स हैं VCC, ग्राउंड, DO यानी डिजिटल आउट और AO यानी एनालॉग आउट। तो यहाँ पर हम एनालॉग सिग्नल का यूज़ करेंगे। तो मैंने ये पिन्स जोड़ दी हैं कि ये हमारा रेड कलर VCC है, ब्लैक कलर ग्राउंड है और येलो जंपर वायर जो है एनालॉग आउट है। इस सर्किट को बनाने के लिए हम ब्रेडबोर्ड का प्रयोग करेंगे। तो मैं जो VCC है उसको मैं यहाँ कनेक्ट कर रहा हूँ और जो ग्राउंड है उसको मैं ब्रेडबोर्ड में एक डिफरेंट पिन्स पे कनेक्ट कर रहा हूँ और जो जो हमारी एनालॉग आउट है मैं उसको पिन नंबर वन में कनेक्ट कर रहा हूँ।
हम ब्रेडबोर्ड इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हम मल्टीपल सेंसर्स लगाने वाले हैं। हम इनको micro:bit से डायरेक्ट नहीं कनेक्ट करना चाहते हैं क्योंकि micro:bit जो है वो तीन वोल्ट और एक सर्टन करंट आउटपुट करता है और हम नहीं चाहते कि ये कोई भी सेंसर जो है वो ज़्यादा करंट ड्रॉ करे जिसकी वजह से हमारा micro:bit फूक जाए। इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोजेक्ट्स बनाते हुए हमारे को सारे कंपोनेंट्स को सेम ग्राउंड पे रखना होता है, तो मैं यहाँ micro:bit के ग्राउंड से एक जंपर वायर कनेक्ट कर आ, करके मैं यहाँ पर जो हमारा ब्रेडबोर्ड है उसमें जहाँ हम सारे ग्राउंड लगाएंगे मैं वहाँ कनेक्ट कर रहा हूँ। नेक्स्ट हम एक बैटरी पैक कनेक्ट कर रहे हैं। तो बैटरी पैक से आ, तो ये जो है ये चार सेल्स हैं बट ये रिचार्जेबल सेल्स हैं, तो ये 1.2 वोल्ट्स हैं, इसलिए टोटल 4.8 वोल्ट्स की इसकी आउटपुट है। आप चाहो तो 6 वोल्ट्स यानी नॉर्मल 1.5 वोल्ट की चार सेल भी लगा सकते हो। तो इसमें से जो बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल है उसको मैं यहाँ पर जो वीसीसी की पिन्स आएंगी मैं वहाँ लगा रहा हूँ, और जो नेगेटिव टर्मिनल है उसको मैं जो ग्राउंड की पिन्स हैं ब्रेडबोर्ड में मैं यहाँ लगा रहा हूँ। तो अब सेंसर का ग्राउंड, micro:bit का ग्राउंड और बैटरी का ग्राउंड हमारे पास कॉमन हो गए हैं, और बैटरी पैक से हमारा वीसीसी पिन जो है वो कनेक्टेड है। और यहाँ पर ये जो सेंसर है इसकी रेड लाइट ऑन हो गई है, that means कि ये पावर सप्लाई जो है ये ठीक काम कर रही है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि इस सेंसर से हमारे को क्या एनालॉग आउटपुट मिल रही है। इसके लिए मैं micro:bit मोर में जाके, ये डिस्कनेक्ट हो गया तो मैं इसको दोबारा कनेक्ट कर रहा हूँ। तो मैं एक नई स्प्राइट बना रहा हूँ जो हमारी raindrop होगी, तो ये मैं ड्रॉ कर रहा हूँ। तो इस ये सिंपल हम अभी एक यहाँ पे एक छोटा सा मार्क लगा रहे हैं और इस raindrop को सिलेक्ट करके मैं कोड में जाके यहाँ से ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहा हूँ जिसमें कि हम analogue value of pin number one, क्योंकि हमने जो raindrop sensor है वो micro:bit की पिन वन पर लगाया है, तो मैं पिन वन सिलेक्ट कर रहा हूँ। और अब हम इसकी वैल्यू पढ़ना चाहते हैं, मैं, मैं इसको क्लिक करूँगा तो ये हमारे को वैल्यू दिखा रहा है 74.3। तो अभी जब आ, हमारे सेंसर पर हमारा सेंसर ड्राई है तो उसकी वैल्यू 74, 74, 75 के आसपास है। और अगर मेरे पास यहाँ पर ये एक टिश्यू पेपर है जिसको मैंने वेट किया हुआ है, तो अगर मैं इस वेट टिश्यू को इसके ऊपर रखता हूँ और फिर मैं इसकी वैल्यू देखता हूँ तो वैल्यू 52 हो गई है। और इसको मैं जितना गीला करूँगा उतनी वैल्यू इसकी कम आती जाएगी। तो यहाँ हमें दिख रहा है कि अप्रॉक्सीमेटली 46, 47 के करीब हमारे को वैल्यू या let's say around 50 की वैल्यू मिल रही है जब ये सेंसर वेट है। और जब ये सेंसर ड्राई है तब हमारे को वैल्यू 70 प्लस मिल रही है। तो जो रेंज है वो लेट्स से 50 टू 70 की है। तो इसके, इस वैल्यू को हम यूज़ कर सकते हैं सेंसर बेस्ड रेन अपने स्टेज में दिखाने के लिए। तो इसके लिए मैं फिर इवेंट्स में जा रहा हूँ व्हेन ग्रीन फ्लैग क्लिक्ड और मैं एक इफ़ देन कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहा हूँ, जिसको मैं एक फॉर एवर लूप के अंदर डाल रहा हूँ। फिर मैं ऑपरेटर्स में जाके एक लेस देन की कमांड ला रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ कि अगर value of the pin less than let's say 55 होगी विच मीन्स कि जो हमारा सेंसर है वो डिटेक्ट कर रहा है कि उसके ऊपर वाटर है या raindrops हैं। तो अब हम चाहते हैं तो अभी हम एक क्विक टेस्ट करके देख लेते हैं। तो लेट्स से अगर ये ट्रू है तो ये कहेगा रेन। तो अब हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। अगर मैं ये ग्रीन फ्लैग दबा रहा हूँ तो अभी जो स्प्राइट है वो कुछ नहीं कह रहा है, और जब मैं सेंसर पर पानी लगाता हूँ तो वो कह रहा है रेन, और जब मैं हटा रहा हूँ तो नो रेन। तो ये जो हमारा सेंसर है, और अगर ये अभी रेन दिखा रहा है तो कई बार उसको साफ़ करना पड़ता है क्योंकि उधर पानी रह जाता है सेंसर पर। तो ये ठीक काम कर रहा है कि ठीक से डिटेक्ट कर रहा है, जब आ, पानी है तो वो दिखा रहा है रेन, अदरवाइज़ नो रेन। तो इसके नेक्स्ट हम रेन फॉल दिखाते हैं जो कि रेगुलर Scratch की कोडिंग है। तो अब अगर मैं raindrop Sensor पर पानी लगा रहा हूँ तो हमारी स्टेज पर बारिश हो रही है, और जब पानी नहीं है तो बारिश रुक जा रही है। तो ये बहुत रेगुलर है, जब आप Scratch में कोई एनिमी स्प्राइट बनाते हैं और वो नीचे आ रही होती है, ये सेम कोड है। तो इस तरीके से हमारा पहला external sensor का इंटरेक्शन जो है वो बन गया है। नेक्स्ट हम देखते हैं MQ2 smoke sensor। ये MQ2 smoke sensor है। MQ2 सीरीज़ के जो सेंसर्स होते हैं उनमें यहाँ साइड में लिखा रहता है कि वो उनका क्या नंबर है। यहाँ थोड़ा रिफ्लेक्शन ज़्यादा है बट ये आ, यहाँ साइड में यहाँ लिखा हुआ है MQ2। तो ये जो सेंसर्स हैं ये आप इनको, इनसे आप डिजिटल सिग्नल ले सकते हो या एनालॉग सिग्नल ले सकते हो। तो इसका जो पिन आउट है वो है VCC, ग्राउंड, फिर DO तो डिजिटल आउट, और AO एनालॉग आउट। तो इसमें मैं इसको as a digital sensor use करूँगा। तो मैंने ये डिजिटल आउट इसकी पिन ली है और इसको भी हम सेम लगा रहे हैं कि हम, हम इस सेंसर को भी सीधा micro:bit से नहीं अटैच करना चाहते हैं, तो मैं इसको बैटरी पैक से अटैच कर रहा हूँ। तो मैं जो VCC की पिन है वो जो हमारा पॉजिटिव टर्मिनल से आ रहा है वहाँ ब्रेड बोर्ड में वहाँ लगा रहा हूँ, और जो ग्राउंड पिन है जो कॉमन ग्राउंड बन रहा है हमारे ब्रेड बोर्ड पर वहाँ लगा रहा हूँ, और जो इसकी हमारी डिजिटल आउट पिन है उसको मैं पिन टू पे लगा रहा हूँ।
तो ये अभी आप देख रहे हो कि यहाँ पर ये जो ग्रीन लाइट है ये ऑन हो गई है। तो ये ग्रीन लाइट एक्चुअली ऑन होनी चाहिए तब जब ये स्मोक डिटेक्ट करे। तो जब हम इससे डिजिटल आउट लेते हैं तो हमारे को सेंसर को कैलिब्रेट करना पड़ता है और उसके लिए हम ये पोटेंशियोमीटर या पॉट ये यूज़ करते हैं। तो मैं इस पॉट को टर्न कर रहा हूँ स्क्रू ड्राइवर से जब तक कि लाइट जो है वो ऑफ़ नहीं हो जाती। तो ये लाइट ऑन हुई और ये थोड़ा फिर मैं इसके थोड़ा और घुमा रहा हूँ ताकि ये जो लाइट है ये ऑफ़ है। तो अब इस सेंसर की होपफुली कैलिब्रेशन ऐसी है कि अगर हम ये स्मोक डिटेक्ट करेगा तो वो जो ग्रीन एलईडी है वो जल जाएगी। तो इस सेंसर को टेस्ट करने के लिए हम मान लो दिखाना चाहते हैं कि हमारे स्क्रीन में धुआँ आ जाता है, तो धुआँ दिखाने के लिए मैं फिर एक और स्प्राइट पेंट कर रहा हूँ। हम टेस्ट करने के लिए एक छोटा सा प्रोग्राम लिख सकते हैं कि अगर स्मोक होगा तो ये स्प्राइट नज़र आएगी, अदरवाइज़ ये हाइड होगी। तो इसके लिए मैं इवेंट्स में जाके when green flag clicked control में जाके फॉर एवर और एक कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहा हूँ। और यहाँ पर हम डिजिटल सिग्नल मेजर कर रहे हैं क्योंकि हम इस सेंसर से डिजिटल आउट ले रहे हैं। तो मैं केवल एक सिंपल सी बात चेक कर रहा हूँ कि जो हमारी पिन टू है जहाँ पर ये सेंसर कनेक्टेड है, क्या वो हाई है कि नहीं। तो अभी मैं एक सिंपल प्रोग्राम ये लिख देता हूँ। यहाँ पर भी एक ऐसे ही कुछ कह देते हैं कि स्मोक, ये स्प्राइट कहेगी स्मोक। तो अब अगर मैं प्ले कर रहा हूँ तो ये जो पिन है ये डिफ़ॉल्ट पर हाई है और जब ये सेंसर इसको इनपुट देगा तब ये लो होगी। तो इसके लिए हम इस इस कंडीशन को इसको उल्टा करना चाहते हैं। तो मैं ऑपरेटर्स में जाके एक नॉट की कमांड ला रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ कि if pin two is not high then say smoke. तो अब अगर मैं क्लिक कर रहा हूँ तो ये कुछ नहीं कह रहा है और जब मैं अगरबत्ती पास लाऊंगा तो जब अगरबत्ती पास आ रही है और सेंसर में ग्रीन लाइट ऑन हो रही है तो जो हमारा हमारी स्प्राइट है वो स्मोक कह रही है। तो ये हमारा सेंसर जो है ये ठीक काम कर रहा है। तो इसके बाद हम अब कुछ केवल प्रोग्राम लिख सकते हैं जिससे कि जो स्मोक है वो स्कैटर कर रहा है या जो भी आप दिखाना चाहते हैं वो। तो सेंसर को यूज़ करने का लॉजिक जो है वो आई होप आपको समझ में आ गया। जो मैंने उस एनिमेटेड स्टोरी का एक इम्प्रूव्ड वर्जन बना दिया है, पर जो बाकी कोडिंग है वो रेगुलर Scratch की कोडिंग है। जब मैं ए और बी स्विच दबाता हूँ तो जो हमारी स्प्राइट है वो मूव कर रही है और वो ठीक डायरेक्शन में मूव कर रही है, प्लस वॉकिंग की एनिमेशन भी चल रही है।
फिर टच सेंसर से, टच सेंसर से, और अगर मैं लाइट सेंसर को कवर करता हूँ तो जो backdrop है वो बदल जाती है। और इसके बाद अगर मैं raindrop sensor पर वेट टिश्यू रखता हूँ तो बारिश हो जाती है और साथ ही जो हमारी स्प्राइट है उसकी कॉस्ट्यूम बदल जाती है। और फाइनली जब मैं अगरबत्ती का स्मोक यहाँ ला रहा हूँ तो MQ2 sensor smoke detect करता है और पेड़ में आग लग जाती है और साथ ही पेड़ से स्मोक आने लगता है और स्प्राइट की कॉस्ट्यूम भी बदल जाती है। आई होप आपको ये प्रोजेक्ट पसंद आया और आप micro:bit के ऑनबोर्ड सेंसर्स और external sensors लगा के interactive art, interactive story या interactive animation बनाना ट्राई करेंगे।
Let the sun come out. Nah. I prefer night. Let there be rain.
I love rain.
Stop this rain. Set fire to that building.
That is not nice.
You don't like that? I want laser eyes.
Ah, ah, ah.
I rule this city. Ha ha.